Hello everyone, welcome to Computer Teaching Career by Rakhi Choubey. In this reasoning class today we will discuss order and ranking. Okay, this class is very useful for KVS, EMRS, DSSSB and whether if you are preparing for any teaching exams, definitely this reasoning class will be helpful. So today we will discuss about order and ranking, क्रम और निर्धारण। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, एग्जाम्स में डेफिनेटली इससे आपको क्वेश्चंस दिखेगा ही दिखेगा, वन और टू। ठीक है, तो इसलिए और सारे पैटर्न को आज हम लोग कॉन्सेप्ट करेंगे। ठीक है, आज हम लोग क्या करेंगे, कॉन्सेप्ट करेंगे सारे पैटर्न को और एक दो क्वेश्चंस भी उसके करेंगे और कल एक और क्लास करेंगे जिसमें अपन सारे क्वेश्चंस जो हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं वो क्या करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। ओके, तो चल चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले सारे एक एक टाइप पैटर्न को सीखते हैं। सी order और ranking में हम लोग क्या सीखते हैं, मतलब इसमें जनरली जो क्वेश्चंस आपको किस वेरिएंट के आएंगे उसको पहले एक बार देख लीजिए। To find total number of student, यानी कि आपको क्या है फाइंड करना होता है कि टोटल नंबर, जैसे आपको कुछ एक व्यक्ति का दिया हुआ नंबर तो आपको फाइंड करना है उसमें टोटल कितने स्टूडेंट है, कितने व्यक्ति बैठे हुए हैं वहाँ पे। फाइंड करना है पोजीशन ऑफ पर्सन, यानी कि उस पर्सन का पोजीशन कहाँ है, लेफ्ट से कितना होगा। ठीक है, position of person from left, left से कि, किस पोजीशन पे है, राइट से किस पोजीशन पे है। फिर इसके बाद फाइंड करना होता है आपको मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट, कितने, अगर कोई पंक्ति में कितने मैक्सिमम नंबर ऑफ जो पर्सन है या स्टूडेंट है वो बैठ सकते हैं। फिर फाइंड करना होता है आपको minimum number of student, mid value, यानी कि बीच में बैठे हुए व्यक्ति की संख्या आपको निकालनी होती है। दो केस आता है इसमें, एक नॉर्मल हो जाएगा और दूसरा एक आएगा आपका क्या, ओवरलैपिंग का केस। ठीक है, तो ये सारे एक पैटर्न है जो एग्जाम्स में डेफिनेटली इससे क्वेश्चंस आते हैं। फिर पोजीशन इंटरचेंज, ये एक कॉन्सेप्ट है जो आपके यदि स्टेट एग्जाम्स कोई होगा ना तो इसमें से डेफिनेटली आपको दिखेगा क्वेश्चंस पोजीशन इंटरचेंज में से। फिर पोजीशन अगर आप स्थान बदल देते हो तो नया जो पोजीशन है उसका वो क्या होगा। और फिर ranking रिलेटेड ये भी क्वेश्चन, जैसे चार पांच लोग हैं लाइन में बैठे हुए हैं तो कौन पहले नंबर पे है, दूसरे पे है, या फिर एज से रिलेटेड प्रॉब्लम की कौन सबसे बड़ा है, छोटा है, फिर उस बीच बीच में कौन से कितने नंबर पे है। तो ये एक पैटर्न है। इतने ही इस पैटर्न के क्वेश्चंस जो है आपको किस में दिखेंगे, order and ranking में। चलिए तो ठीक है, सारे पैटर्न को एक एक करके डिस्कस करेंगे। पहला जो अपन पैटर्न पढ़ेंगे अभी वो है अपना टाइप वन। ठीक है, अभी पढ़ेंगे हम लोग टाइप वन के को, जिसमें क्या क्या होता है देखिए। फर्स्ट केस है आपका, ठीक है, जिसमें मान लीजिए कि आपको किसी भी व्यक्ति का स्थान आपको दिया हुआ है, कोई एक पर्सन है मान लो, ठीक है, ये क्या है, राम है। ठीक है, अगर राम है, लेफ्ट से यदि इसका पोजीशन नाइन है, ठीक है, और इस राम का यदि राइट से पोजीशन क्या है, टेन है, तो इस वाले लाइन में टोटल कितने पर्सन है, ठीक है, इस वाले लाइन में टोटल कितने पर्सन बैठे हुए हैं। एक तो पहला क्वेश्चन आपका इस तरीके का बन सकता है। यदि किसी पंक्ति में ये जो राम है, ठीक है, राम के बाईं ओर नाइन पर्सन बैठे हुए हैं और राम के दाईं ओर टेन पर्सन बैठे हुए हैं, टेन लोग बैठे हुए हैं, तो टोटल कितने नंबर ऑफ पर्सन या कैंडिडेट स्टूडेंट जो भी हैं वो इस लाइन में होंगे। ठीक है, अगर सी एक कॉन्सेप्ट जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हेल्प करेगा वो आपको ये याद रखना है, इसको याद कर, एक तरह से ट्रिक समझो, बहुत ही बढ़िया टिप है ये। वो ये है कि जो ये राम है ना, आपका जो लेफ्ट होगा, सी आपका लेफ्ट अभी किधर होगा, इधर की साइड होगा आपका लेफ्ट। आप जहाँ से बैठ के वीडियो को मान लो देख रहे हो, कहीं से भी पढ़ाई कर रहे हो, तो आपका बाईं ओर किस साइड है, स्क्रीन के इस साइड ही तो है। तो यहाँ पे हो गया आपका लेफ्ट और आपका इधर क्या हो गया आपका राइट। तो राम का भी लेफ्ट जो है वो आपका लेफ्ट होगा। आप कॉपी पे रख के देख लो, स्क्रीन पे रख के देख लो, राम का लेफ्ट भी आपका जो लेफ्ट है वही राम का लेफ्ट होगा और आपका जो राइट है वो राम का राइट होगा। ये कॉन्सेप्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। राम का लेफ्ट जो है वो क्या होगा, आपका लेफ्ट। आप जहां पे भी जहीं से बैठे हो और वहां पे आपका जो लेफ्ट है वो क्या होगा, राम का लेफ्ट होगा। और राम का राइट का अगर आप बात करोगे तो राम का जो राइट होगा वो भी क्या होगा, आपका राइट होगा। तो ये कॉन्सेप्ट इस पे ही नहीं, डिस्टेंस एंड डायरेक्शन करोगे आपको तब भी हेल्प करेगा, सिटिंग अरेंजमेंट में भी हेल्प करेगा, जब आप क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज फाइंड आउट करते हो वहां पे भी हेल्प करेगा। तो ये कॉन्सेप्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपका लेफ्ट कोई भी पर्सन, जरूरी नहीं है वो राम ही हो, यहाँ पे कोई भी पर्सन हो सकता है, उसका लेफ्ट आपका लेफ्ट होगा और जो आपका राइट है वो उस पर्सन का राइट हो जाएगा। ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। चलिए अब इस क्वेश्चन को करते हैं। फॉर्मूला आपको याद रखना है इसको करने के लिए, total equal to left plus right, total equal to left plus right minus one. ये एक पूरे order and ranking जो है पूरी को जो ये चैप्टर है वो इसी पे बेस्ड है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये, तो आपको बिल्कुल याद रखना है इस फॉर्मूला को, एकदम अच्छे से रट लो। टोटल यानी कि जो total number of student person जो पूछेगा कितने लोग बैठे हुए हैं, वो टोटल क्या होता है, बाईं से जितने भी नंबर्स दिए हुए हैं प्लस दाएं से जितना भी नंबर दिया हुआ है उन सब में से एक वो खुद जो व्यक्ति है, ये दो बार काउंट हो गया ना, देखो कैसे काउंट हो गया दो बार। यदि आप राम की बात कर रहे हो, ठीक है, राम की बात कर रहे हो तो लेफ्ट से हमने नौ लिया, ठीक है, हमने क्या किया, लेफ्ट से लेफ्ट से नाइन ले लिया, फिर राम के साइड ही दाएं से आपने क्या किया, टेन ले लिया। तो राम तो दो बार काउंट हो गया ना, एक बार जब आपने लेफ्ट से काउंट किया तब भी ये नौवें नंबर पे आ रहा था, और जब आपने राइट साइड से इसे काउंट किया तब भी ये दसवें नंबर पे आ रहा था, तो राम दो बार आ गया। बट अपन जब टोटल पर्सन निकालेंगे तो एक ही राम काउंट करना है, इसलिए यहाँ पे वन माइनस हो जाता है। दो बार जब वैल्यू आ जाता है अपना तो एक बार तो अपन वैल्यू रखते हैं और एक बार उसको माइनस कर देते हैं। तो this one is very important, total equal to left plus right minus one, ठीक है, ये फॉर्मूला याद रखना है। अब चलो यहाँ पे निकालो, टोटल निकाल लिया हमने। लेफ्ट, लेफ्ट का वैल्यू क्या दिया हुआ है यहाँ पे, नाइन है, बाएं से कितने नंबर पे है, नाइन्थ नंबर पे है ना, और राइट दाएं से कितने नंबर पे है, टेंथ नंबर पे है, माइनस वन। अब nine plus ten minus one कितना हो गया ये, एटीन। यानी कि यहाँ पे टोटल कितने पर्सन बैठे हुए हैं, ये जो पंक्ति है इसमें टोटल कितने पर्सन बैठा हुआ है, एटीन लोग बैठे हुए हैं, ठीक है। तो ये था अपना टाइप वन, ये याद रखना है आपको, ये क्या था, टाइप वन। चलो अब आपको बताती हूँ टाइप टू, बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये बेसिक है। अगर यदि ये बेसिक हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर होता है तो बहुत ही ईजिली क्वेश्चन अटेम्प्ट होता है, इसलिए थोड़ा सा पैसेंट रखिए, इसे ध्यान से करिए। अब अपना केस टू, ठीक है, ये टाइप टू है। टाइप टू में क्या होता है, मान लीजिए आपको क्या दिया हुआ है, एक पंक्ति है, ठीक है, एक लाइन है जो भी, यहाँ पे राम बैठा हुआ है, ठीक है। अब क्या है, राम यहाँ पे बैठा हुआ है और राम की बात करो यदि आप लेफ्ट से, तो आपको पता है लेफ्ट से ये बीसवें नंबर पे है, ठीक है। और आपको टोटल गिवन है, यहाँ पे टोटल गिवन है, कितने पर्सन है, फिफ्टी, ये गिवन है। अब आपको क्या करना है, इसमें राइट फाइंड करना है कि दाएं से कितने नंबर पे है राम। पहला पैटर्न था टोटल पूछ रहा है ये आपसे, दूसरा ये टाइप टू है, ठीक है, ये क्या है, टाइप टू है। इस टाइप में क्या पूछेगा वो आपसे, मान लो कोई भी व्यक्ति है, उसका बाएं से दिया हुआ है, टोटल भी पता है आपको, अब वो दाएं से कह रहा है आपसे निकालने, ठीक है। तो क्या करोगे आप, एज सिंपल अभी फॉर्मूला बताया, यही फॉर्मूला यूज करो, total equal to left plus right minus one, है ना। ये तो अपना बेस है, इसको तो छोड़ना ही नहीं है किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने में। तो अब क्या करेंगे, टोटल का वैल्यू पता है कितना है, फिफ्टी है ना, ये रहा देखो टोटल, टोटल कितना है fifty equal to left, left का वैल्यू कितना हो गया बाई बीस है ना, क्योंकि बाएं से वो कितने नंबर पे है, बीस नंबर पे है, प्लस राइट माइनस वन। अब इसे सॉल्व कर लो कितना हो जाएगा, बीस और एक उन्नीस हो गया, तो राइट की वैल्यू क्या आ जाएगी, जब फिफ्टी माइनस नाइनटीन कितना आ गया, दाएं से इसका कौन से नंबर पे आ गया ये, थर्टी वन नंबर पे है ना। दाएं से राम का रैंक कितना हो गया, थर्टी वन हो गया, ठीक है। तो I hope ये क्लियर है और बहुत ही ईजिली आप लोग से सॉल्व हो जाएगा। बस मैं एक कॉन्सेप्ट क्लियर करवा रही थी ताकि आप लोगों को पता हो पैटर्न किस किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, और सीधा सीधा इस पैटर्न पे क्वेश्चन आता है, इसलिए आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। चलो अब पढ़ेंगे क्या, टाइप थ्री। वेट, अब क्या पढ़ेंगे, टाइप थ्री, ठीक है। टाइप थ्री में क्या होगा, अब क्या है आपको दिया हुआ है, मान लो राम जो है वो, राम का रैंक अब आपको किधर से दे रखा है, दाएं से दे रखा है, ठीक है। ये जो राम है यहाँ पे वो दाएं से बैठा हुआ है बीसवें नंबर पे। अब वो आपसे टोटल भी दे रखा है, टोटल मान लो यहाँ पे सिक्सटी हो गए। अब ये आपसे पूछ रहा है कि लेफ्ट से, है ना, लेफ्ट से जो राम है वो कौन से नंबर पे होगा, यानी कि राम लेफ्ट से किस नंबर पे है ये पूछ रहा है अब आपसे, ठीक है। टोटल पता है, राइट पता है, तो लेफ्ट का निकालना है, सिंपल यही फॉर्मूला आपको यूज करना है।
Total is equal to left plus right minus one, यानी कि बायां प्लस दायां में से एक घटा देना। टोटल कितना है सिक्सटी, लेफ्ट तो निकालना ही है आपको, राइट आपको दिया हुआ है, बस यहाँ से क्या हो गया पिक्चर खत्म। अब चलो लेफ्ट निकाल लो, कितना हो जाएगा, सिक्सटी में से ट्वेंटी माइनस कर दोगे फोर्टी और प्लस वन, फोर्टी वन हो गया, ठीक है। तो यहाँ से बाएं से इसका कितना स्थान, बाएं से राम कितने नंबर पे बैठा हुआ है, फोर्टी वन नंबर पे, ठीक है। ओके, ये अपना आंसर हो गया। तो ये कुछ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो बिल्कुल बेस था, यही बेस है पूरे order and ranking का, ये आपको पता होना चाहिए। फॉर्मूला बिल्कुल अच्छे से रट लो, total equal to left plus right minus one, done. इस तरीके के क्वेश्चन सीधा सीधा इससे क्वेश्चन बेस्ड आता है, वो आपको प्रैक्टिस करना है अच्छे से। अब चलो, अब ये अपना आ गया टाइप फोर, टाइप टू तक अपन ने पढ़ लिया। अब ये कौन सा है, टाइप फोर है ये, चलो सॉरी टाइप थ्री पढ़ लिया, अब टाइप फोर है ये। क्वेश्चन देखो, in a row of seventy children, सत्तर बच्चों की एक पंक्ति में P twenty two from the left end, P क्या है, बाएं छोर से बाईसवें नंबर पे है, दाएं छोर से थर्टी एट्थ नंबर पे है। तो P और Q के बीच कितने बच्चे हैं, यानी कि कितने बच्चे हैं, ये कौन सा कॉन्सेप्ट आ गया। अब आपको क्या निकालना है, मिड की वैल्यू निकालनी है। किसकी वैल्यू निकालनी है आपको, मिड का वैल्यू निकालना है। तो सी पहले सबसे पहले तो डायग्राम बनाना होगा आपको इसमें। देखो इस तरीके के क्वेश्चंस को कैसे करेंगे। टोटल कितना दिया हुआ है यहाँ पे, सेवेंटी दिया हुआ है ना, टोटल तो ये दिया हुआ है seventy. P is twenty two from the left end, P क्या है, P जो है यहाँ पे P बैठा है, ये क्या है, लेफ्ट एंड से ट्वेंटी टू नंबर पे है, ठीक है भाई। Q is thirty eight from the right end, अब मान लो यहाँ पे Q को बैठा दिया हमने, ठीक है। Q क्या है, राइट एंड से, Q राइट एंड से कितने नंबर पे है, थर्टी एट नंबर पे है। अब कह रहा है how many children are there between P and Q, ये क्या पूछ रहा है आपसे, यहाँ पे देखो P और Q के बीच कितने लोग बैठे हैं, यही पूछ रहा है ना, P और Q के बीच कितने लोग बैठे हैं। तो अभी अभी इस क्वेश्चन को पढ़ा था हमने, क्या पढ़ा था कि टोटल जो है वो कैसे निकालते हैं, total equal to left plus right minus one. आप चाहो तो इस फॉर्मूला से भी कर सकते हो, कैसे, लेकिन ये वाला, ये जो फॉर्मूला है वो कब लागू था, जब आपके पास सिंगल पर्सन दिया हुआ था। यहाँ पे सिर्फ अकेला एक ही व्यक्ति तो बैठा था, राम, यही तो हमने क्वेश्चन में किया ना, अकेला राम बैठा था, तो हमने बाएं से जोड़ा, दाएं से जोड़ा और एक उसका जो दो बार वो काउंट हो गया उसको हमने माइनस कर दिया। अब इस वाले केस में क्या हो रहा है कि यहाँ पे दो अलग अलग व्यक्ति है ना, P एक अलग पर्सन है और Q एक अलग पर्सन है, तो आप ये फॉर्मूला यहाँ पे नहीं यूज करोगे। तो अब आपको क्या करना है, देखो इस वाले कॉन्सेप्ट में आपको क्या करना होता है, ये जो total equal to left plus right minus one है, एक सिंगल पर्सन के लिए आपको यूज करना है। सिर्फ पी के लिए यूज कर सकते हो, सिर्फ क्यू के लिए यूज कर सकते हो। पी और क्यू दोनों, ऐसा नहीं है कि हमने पी के लेफ्ट को जोड़ दिया और क्यू के राइट को जोड़ दिया और माइनस कर दिया वन, ये फॉर्मूला फिर वैलिड नहीं होगा। तो ये आपको ये मिस्टेक नहीं करना है, ठीक है। अब चलो इसे करो। सी, जब आपको मिड निकालना है यहाँ पे, ये केस फर्स्ट है। देखो ये जो मिड निकालने वाला है ना, ये टाइप फोर का केस फर्स्ट है, ये ध्यान रखना आप, ठीक है। टाइप फोर का कौन सा है, ये केस फर्स्ट है। यहाँ पे देखो टोटल देखो कितना है सेवेंटी, और लेफ्ट कितना दिया हुआ है ट्वेंटी टू, राइट कितना दिया हुआ है थर्टी एट, है ना। यानी कि टोटल यदि आप देखोगे तो टोटल आपको दिख जाएगा, यहाँ पे देखो लेफ्ट प्लस राइट निकाल लो एक बार, ठीक है। लेफ्ट प्लस राइट निकाल के देखो तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी टू प्लस थर्टी एट। जब आप इसे ऐड करोगे कितना हो गया ये सिक्सटी। ये सिक्सटी जो है क्या ये सेवेंटी से बड़ा है या छोटा है? डेफिनेटली सिक्सटी जो है ये क्या है, छोटा है ना, किससे, सेवेंटी से। यानी कि टोटल जो आपका वैल्यू दे रखा है, ध्यान से देखना इस बात को, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। टोटल जो वैल्यू दे रखा है आपका सेवेंटी, ये क्या है, टोटल वैल्यू जो है ये बड़ा वैल्यू है किससे, लेफ्ट प्लस राइट, या फिर आप पी प्लस क्यू, जिससे भी आपको आराम रहे, पी प्लस क्यू मान लो, या फिर लेफ्ट प्लस राइट मान लो, आपको जिससे भी आराम रहे आप उससे सीख सकते हो, ठीक है। पी प्लस क्यू टोटल, यानी कि पी प्लस क्यू का जो वैल्यू है ना, दोनों का जो वैल्यू है बाएं से और दाएं से, वो वैल्यू छोटा है किससे, टोटल से। ये चीजें याद रखनी है, नोट करके लिख लो एक बार, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यदि P प्लस क्यू बाएं और दायां से जो स्थान दे रखा है इसका, वो क्या है, P प्लस क्यू छोटा है, किससे छोटा है, टोटल से, ठीक है, छोटा है। यदि P प्लस क्यू छोटा है टोटल से, तब क्या करोगे, इस केस में कौन सा फार्मूला आपका लग जाएगा, वो देखो mid equal to left plus right, sorry यहाँ पे लेफ्ट प्लस राइट नहीं, बड़े वाले वैल्यू में से आप किसको माइनस करोगे, छोटे वाले वैल्यू को, क्योंकि ये लॉजिक है ना, कोई भी चीज जो बड़ा है उससे छोटा माइनस करेंगे। तो यहाँ पे जो बड़ा वाला वैल्यू है वो क्या है, टोटल है ना, टोटल बड़ा है यहाँ, तो आप क्या करोगे, टोटल में से माइनस कर दोगे किसको, P प्लस क्यू को, ठीक है, टोटल में से माइनस कर दोगे किसको, P प्लस क्यू को, यही आपका मिड वैल्यू हो जाएगा, ठीक है।
क्योंकि आपको पता है देखो टोटल यहाँ से यहाँ कितने लोग बैठे हुए हैं, सत्तर लोग, सेवेंटी लोग बैठे हैं। इधर तो बाईस हो गया, इधर कितने हो गए, अड़तीस हो गए, तो ये आपको बीच का निकालना है। तो ऑब्वियसली सत्तर में से माइनस कर देंगे, ये बायां प्लस ये वाला दायां, तो ये फॉर्मूला यहाँ से निकल के आ गया आपका क्या, mid equal to total minus P plus Q. This one is very important, इस फॉर्मूला को एक बार याद रखना है आपको, ठीक है। मिड का जो वैल्यू है, बीच में बैठे व्यक्तियों का जो स्थान निकालना है, उसका क्या होगा फॉर्मूला, क्या होगा, टोटल में से माइनस कर देना है आपको बायां प्लस दायां, ठीक है। ये कब, ये किस केस में लागू है, देख लो यहाँ पे ध्यान रखना है, केस वन है ये, जब आपका P plus Q का वैल्यू क्या होगा, छोटा होगा किससे, टोटल से। ये नोट याद रखना, P, यदि P plus Q, यदि P plus Q जो है वो क्या है आपका, छोटा है टोटल से, तो क्या फॉर्मूला यूज करेंगे, mid equal to total minus P plus Q. Okay, अब यहाँ पे यही सेम है, केस वन ये मैच कर रहा है, टोटल जो है ये छोटा, ये बड़ा है, किससे बड़ा है, सिक्सटी से, या फिर यूं कह लो सिक्सटी छोटा है किससे, सेवेंटी से। तो फॉर्मूला क्या था, mid equal to total, total कितना हो गया सेवेंटी माइनस ये P, P का कितना दे रखा है बाएं से ट्वेंटी टू प्लस दाएं से Q का कितना दे रखा है थर्टी एट, कितना हो जाएगा ये सेवेंटी माइनस सिक्सटी, यानी कि बीच में बैठे व्यक्ति की संख्या कितना हो गया यहाँ पे टेन हो गया है ना। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा अपना, ऑप्शन सी। यहाँ पे आपको ऑप्शन सी करके आना है, ठीक है। आज यही मैं कह रही थी, हम लोग सारा कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे इस क्लास में और नेक्स्ट क्लास में बहुत ही जबरदस्त सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे। तो ये पता चल गया आप लोगों को कि मिड बीच में बैठे व्यक्तियों की संख्या कैसे निकालेंगे, किस केस में, जब हमारा P plus Q यानी कि जो बायां प्लस दायां का जो सम है वो छोटा आ रहा है किससे, टोटल से। जब टोटल से छोटा आएगा, और एक चीज याद रखना है हमेशा, बड़े वाले वैल्यू में से आपको क्या करना है, छोटा वाला वैल्यू माइनस करना है। तो इस ये फार्मूला यदि आप भूल भी जाते हो ना, तो ये लॉजिक अगर याद रहेगा तो ये फार्मूला कभी नहीं भूल पाओगे। क्वेश्चन जब ट्राई सॉल्व करने बैठो तो बड़े वाले वैल्यू में से छोटा वाला माइनस करना है। भैया बड़ा वाला वैल्यू क्या है यहाँ पे, सेवेंटी है, सेवेंटी में से क्या माइनस करेंगे, छोटा वाला वैल्यू। छोटा वाला वैल्यू है ही क्या यहाँ पे, P plus Q, P plus Q क्या हो गया, twenty two plus thirty eight. Okay done. चलो अब ये से करो। अब ये क्या कह रहा है, in a row forty, forty five children P is twenty two from the left end. चलो पहले तो फिगर बना लेते हैं अपन, ठीक है। क्या करना है, ये देखो P जो है ये क्या है, P ट्वेंटी टू है, कहाँ से, लेफ्ट हैंड से, ठीक है। Q is thirty eight from the right end. अब एक बार एक बात बताओ, इसने क्या कहा है, टोटल तो पहले बता दिया इसने फोर्टी फाइव है, ठीक है। टोटल कितना है, फोर्टी फाइव है, यानी कि यहाँ से यहाँ जो लोग बैठे हुए हैं वो कितने हैं टोटल, पैंतालीस लोग हैं। पैंतालीस में से यदि आप बाईस ले लोगे बाएं से, तो यहाँ पे कितने बचे इस साइड, यहाँ पे कितने बचे काउंट करो। अब ये क्या कह रहा है आपसे, Q is thirty eight from the right end. यदि हम लोग ये डायग्राम बनाते हैं, मान लो Q को यहाँ से लेते हैं, तो क्या Q यहाँ से यदि थर्टी एट्थ नंबर पे है तो क्या ये पॉसिबल है? एक बार अच्छे से सोचो इसे, इस चीज़ को, कि यदि हम लोग टोटल जो इस ल-, पंक्ति में बैठे हुए लोग हैं इस लाइन में, वो टोटल तो पैंतालीस ही लोग बैठ सकते हैं, ठीक है। बाएं से यदि बाईस लोग बैठे हैं तो दाएं से कितने लोग बैठेंगे, कितने लोग बैठेंगे यहाँ पे दाएं से तेईस लोग ही बैठ पाएंगे ना। अब ये कह रहा है कि राइट से Q जो है वो अड़तीसवें नंबर पे है, क्या ये पॉसिबल है? ये डायग्राम गलत हो गया ना, नहीं बनेगा। तो इस केस में जो डायग्राम बनेगा देखो वो कैसा बनेगा, ओवरलैपिंग का केस हो गया ये, याद रखना है ये कौन सा केस हो गया, ओवरलैपिंग का, यानी वो दोनों एक दूसरे को क्रॉस कर जाएगा, ठीक है। ये आपको क्वेश्चन से ही क्लियर हो जाएगा तुरंत। अब मान लो P यहाँ पे बैठा हुआ है, ठीक है, P क्या है, लेफ्ट से कितने नंबर पे है, ट्वेंटी टू नंबर पे है, और Q अब क्या है, इधर आ गया, ओवरलैप कर गया, Q इधर से आ गया, और Q कितने नंबर पे बैठा हुआ है, थर्टी एट नंबर पे बैठा हुआ है, किधर से, राइट से। तो अब ये आपको क्या कह रहा है, फाइंड आउट करना, बीच में बैठे व्यक्ति की संख्या आपसे ये निकालने के लिए कह रहा है, समझे क्या कह रहा है ये। मान लो P जो है बाएं से बाईसवें नंबर पे है, Q जो है वो दाएं से थर्टी एट नंबर पे है, तो अब बीच में बैठे व्यक्तियों की संख्या निकालनी, बीच में कितने बच्चे बैठे हैं ये निकालना है, ठीक है। ओवरलैपिंग का केस हो गया, कैसे पता चलेगा आपको, ये तो मैंने डायग्राम से समझाया, अब एग्जाम में इतना टाइम नहीं होता कि दो दो डायग्राम बनाएंगे इतना सोचेंगे। तो देखो आपको सिंपल सा लॉजिक लगाना है। वहां पे हम लोग क्या फाइंड कर रहे थे, P प्लस Q तो फाइंड आउट कर रहे थे ना, यहाँ भी करो P plus Q find out. क्या हो गया, P प्लस Q कितना है, देखो P क्या है, मतलब लेफ्ट से है ना, लेफ्ट से तो ये ट्वेंटी टू है और प्लस थर्टी एट कितना हो गया ये सिक्सटी, और P प्लस Q ये सॉरी टोटल जो दे रखा है आपको, टोटल कितना दे रखा है सेवेंटी। अब देखो यहाँ पे सेवेंटी जो है, क्या ये वैल्यू यहाँ पे सॉरी ट्वेंटी टू और थर्टी एट, वेट ये क्वेश्चन हमने आई थिंक कर लिया है ना, ओह सॉरी, हाँ ये मैं सेवेंटी क्यों ले रही हूँ पता नहीं। ओके लास्ट वाले क्वेश्चन का याद था यहाँ पे, ठीक है, सॉरी। यहाँ पे आपको क्या करना है, P plus Q, अब टोटल देखो यहाँ पे, सॉरी मैं लास्ट वाले क्वेश्चन का रिमाइंड कर दी थी। यहाँ पे कितना होगा टोटल, क्या दे रखा है फोर्टी फाइव। अब टोटल जो है अपना फोर्टी फाइव है, क्या ये वाला वैल्यू छोटा नहीं है, यानी कि P plus Q अपना क्या आ रहा है, बड़ा आ रहा है किससे, टोटल से। ये ध्यान रखने वाली चीज है। देखो P plus Q जो है ना यहाँ पे क्या आ रहा है, बड़ा आ रहा है किससे, टोटल से। उस केस में क्या था, अब ये हो गया अपना केस टू, मिड फाइंड करने वाले में ये अपना केस टू हो गया। जब आपका P plus Q जो है वो क्या हो रहा है, बड़ा आ रहा है किससे, टोटल से। इस वाले केस में क्या हो रहा था, P plus Q, इस वाले केस में क्या हो रहा था, P plus Q जो है, P plus Q जो है ये क्या हो रहा था, छोटा हो रहा था किससे, टोटल से, है ना, ये ध्यान रखना है। और इस वाले केस में, केस टू में क्या हो रहा है, P plus Q बड़ा है किससे, टोटल से। अब जब P plus Q बड़ा है टोटल से, तो मैंने अभी कॉन्सेप्ट एक याद करने के लिए कहा था कि हमेशा हम लोग बड़े वाले चीज में से छोटे वाला चीज माइनस करेंगे। तो अब यहाँ पे बड़ा वाला क्या है, P plus Q है ना, तो डेफिनेटली P plus Q में से टोटल माइनस होगा। अब तो इस केस में अपना जो फॉर्मूला बन जाएगा वो क्या बन जाएगा, बड़ा वाला, जो बड़े वाला वैल्यू है क्या है, P plus Q। Guys see I am repeating again and again, यदि ये फॉर्मूला भूल जाते हो तो आपको याद कैसे रखना है, इस लाइन को याद रखना है। बड़े वाले चीज में से हमेशा छोटे वाली चीज को माइनस करते हैं। इस वजह से यहाँ पे हमने क्या किया था, टोटल हमारा बड़ा था तो हमने टोटल में से माइनस किया था P plus Q को। इस कॉन्सेप्ट में क्या करेंगे, जब अपना P plus Q बड़ा है तो P plus Q में से किसको माइनस कर देंगे, टोटल को। ये याद रहेगा इतना। अब यहाँ पे एक एक्स्ट्रा हो जाएगा क्या, माइनस टू। अब ये क्यों होगा, माइनस टू क्यों होगा, ये देखो ओवरलैपिंग के केस में आपको फॉर्मूला में एक और चीज यूज करना है, वो क्या है, माइनस टू। अब एक बार सोचो अच्छे से कि क्यों हुआ ये माइनस टू। सी इस डायग्राम को देखो, यदि जब आपको P के पास जाना है, बाईं ओर से P के पास जाना है, ठीक है, इस यहाँ तक जाना है, बाईं ओर से P पे पास जा रहे हैं, तो Q भी काउंट हुआ और P भी काउंट हुआ, इधर से काउंट हो गया ना Q और P, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। बट जब आप Q के पास जा रहे हो दाईं ओर से, दाईं ओर से कहाँ जा रहे हो, Q के पास, जब भी ये P और Q count हो रहा है, यानी कि P और Q कितनी बार काउंट हो गया, टू टाइम्स काउंट हो गए ना। और अपन जब टोटल निकलेंगे, निकालेंगे, टोटल हमेशा कब ऐड करते हैं, एक ही बार लेते हैं, इसलिए ये दो जो है एक एक बार एक्स्ट्रा हो गया, तो ये दो यहाँ पे माइनस करते हैं। क्यों? क्योंकि दो बार हमने इस वैल्यू को काउंट कर लिया, जबकि हमें एक ही बार काउंट करना होता है, तो दो लोग एक्स्ट्रा हो गए, एक तो Q एक P, तो इसलिए हमने दो माइनस कर दिया। ओके, Very important formula, very important concept, ये याद रखना है। बड़े वाले में से हमेशा छोटे वाले को माइनस करना है, फॉर्मूला अपने आप याद हो जाएगा आपको, ठीक है, डन। चलो अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करो। क्या पूछ रहा था ये आपसे, क्या निकालने को कहा है इसने? मिड। मिड निकालते हैं। फॉर्मूला क्या है? P plus Q। अब P plus Q बायां और दायां का सम कितना दे रखा है अपना? 60। 60 में से माइनस करो टोटल, टोटल कितना दे रखा है? 45। 45 में से माइनस करो 2, कितना हो जाएगा ये? 60 में से यदि माइनस करो 45 पहले और फिर आप माइनस कर दो 2, तो 60 माइनस 47 और 60 में से 47 माइनस करोगे तो क्या आ जाएगा ये? 13। यानी कि बीच में बैठे बच्चों की संख्या कितनी है? 13 बच्चे बैठे हुए हैं। ऑप्शन कौन सा राइट हो जाएगा अपना? ऑप्शन बी इज राइट। ये देखो ऑप्शन मैंने साइड में लिख रखा है, आप लोग ध्यान से देखना, ठीक है। Option B is right here. Okay, तो कॉन्सेप्ट एक एक क्लियर कर लो, यही क्वेश्चंस एज इट इज, सिर्फ डेटा चेंज हो जाता है और आपको एग्जाम्स में दिखेगा। बहुत ही हेल्पफुल क्लास है ये। यदि इस क्लास को आपने कर लिया अच्छे से, एक एक कॉन्सेप्ट समझ लिया, सारे फॉर्मूलाज अगर आपने नोट्स बना के रख लिए, तो कल की क्लास में यदि हमने 50 क्वेश्चंस प्रैक्टिस किया तो यूं चुटकियों में आप 50 क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। चलो अब ये नेक्स्ट पैटर्न है, इसको सॉल्व करो। 15 स्टूडेंट्स इन द रो, एक पंक्ति में कितने हैं? टोटल 15 है भाई। यहाँ से पता चल गया आपको क्या कि टोटल कितना है, 15 है, टोटल 15 है। फिर क्या आ रहा है, position of Ram from left is 12, position of Shyam from right is 8, find the total number of students present between Ram and Shyam. वही है, राम और श्याम के बीच में कितने लोग हैं वो ज्ञात करना है आपको, ठीक है। अब देखो टोटल इसने बता दिया आपको कितने हैं, 15 हैं। यदि राम की बात करते हैं, मान लो यहाँ पे राम बैठ रहा है, चेक कर लो एक बार P प्लस Q, यहाँ पे P कितना हो गया 8, या फिर राम को मान लो P, ठीक है। Q जो दाएं से दे रखा है वो क्या हो गया, वो लेफ्ट से 12 है, सॉरी। P का वैल्यू यहाँ पे क्या है 12, P का वैल्यू कितना दे दिया है यहाँ पे 12, और राइट से क्या दे रखा है 8। अब चेक करो P प्लस Q कितना आ गया, 12 प्लस 8, टोटल कितना, ये 20 हो गया। अब 20 और टोटल कितना दे रखा है 15, यानी कि अपना 20 जो है वो किससे बड़ा है, 15 से। टोटल से तो बड़ा आ गया ना, P प्लस Q यहाँ पे किससे बड़ा आ गया, टोटल से। तो कौन सा वाला ये हो गया, केस 2 हो गया ना, अभी जो हमने यहाँ पे किया था ये सी, ये वाला केस है ना, P प्लस Q का वैल्यू यदि T से बड़ा है तो मिड का आ, क्या निकालेंगे, P plus Q minus T minus two. तो सीधा सीधा है, यहाँ पे चेक तो कर लिया हमने, P प्लस Q यहाँ पे बड़ा है T से, तो फॉर्मूला क्या लग जाएगा, Mid equal to P plus Q जो बड़ा वाला वैल्यू है माइनस छोटा वाला जो टोटल है और माइनस टू। बस यहाँ पे कहानी खत्म। P plus Q का सम हमने निकाला ही था, यहाँ पे कितना है ट्वेंटी, टोटल कितना है फिफ्टीन माइनस टू, तो ट्वेंटी में से fifteen minus two, twenty minus seventeen, और कितना आ गया आंसर तीन। यानी कि बीच में बैठे व्यक्ति की संख्या कितना है थ्री। बिना डायग्राम बनाए, बिना ये लाइन ड्रॉ किए हुए आपके आंसर आ जाएंगे तुरंत। आपको कॉन्सेप्ट क्या याद रखना है, चेक करना है सिंपल, P plus Q यानी बाएं से और दाएं से क्या दे रखा है, लेफ्ट से और राइट से दे जो वैल्यू दे रखा है इसका सम निकालना है, और ये छोटा है या बड़ा इस पर डिपेंड करता है, फिर आपको सीधा सीधा फॉर्मूला यूज कर लेना। ओके चलो अब ये नेक्स्ट करते हैं। इक्कीस लड़कियों की एक पंक्ति में जब मोनिका को चार स्थान दाईं ओर स्थानांतरित मतलब ट्रांसफर करते हैं, वहां से वहां शिफ्ट करते हैं, किया जाता है, तो वो बाएं से बारहवें स्थान पे है। चलो ठीक है, मोनिका को बैठाओ पहले। ये क्या है, अपना लाइन हो गया। मान लो मोनिका का एक्चुअल पोजीशन जो है वो ये है, ठीक है, ये है मोनिका का एक्चुअल पोजीशन। इसने क्या किया, इक्कीस लड़कियों की, यानी कि टोटल कितना दे रखा है इक्कीस, इक्कीस लड़कियों की एक पंक्ति में जब मोनिका को चार स्थान, यानी कि ये तो मोनिका का एक्चुअल है, अब मोनिका को क्या करना है, आपको चार स्थान आगे कर दो, यानी चार जगह, ठीक है, तो वन टू थ्री फोर। अब मोनिका कहाँ आ गई, वेट, अब मोनिका कहाँ पे आ गई, यहाँ पे आ गई, एम डैश पे आ गई मोनिका, ठीक है। अब जब मोनिका यहाँ पे आ गई तो क्या कह रहा है ये, she is twelfth from the left, बाएं से यानी कि लेफ्ट से मोनिका कितने नंबर पे है, ट्वेल्थ नंबर पे, ठीक है। ध्यान से पढ़ो इसे, इक्कीस लड़कियों की पंक्ति में जब मोनिका को चार स्थान दाईं ओर, ये मोनिका है, और अभी मैंने बताया था दाईं ओर किधर होगा, आपका दायां यानी कि मोनिका का दायां और आपका दायां यही तो है, राइट इधर हो गया और लेफ्ट ये हो गया, है ना। तो मोनिका का दायां दाईं ओर शिफ्ट करो, तो चार शिफ्ट कर दो भाई, one two three and four, ये हो गया, एम डैश बना दिया हमने मोनिका का। अब जो नया पोजीशन है बाएं से वो बारहवें स्थान पे है, ठीक है भाई, लेफ्ट से इतने पे है। पहले उसकी दाहिनी ओर से स्थिति क्या थी, earlier what was her position from right, यानी कि ये क्या पूछ रहा है, ये वाला पोजीशन पूछ रहा है। देखो राइट से पोजीशन तो पूछा है इसने, बट अर्लियर पहले यानी मोनिका का जो ये एक्चुअल पोजीशन था इसका ये पूछ रहा है आपसे, क्या होगा, कहाँ से, राइट से, ठीक है। क्या इस क्वेश्चन को पेन से करने की जरूरत है, ये इजीली निकल जाएगा ना। देखो यहाँ पे कॉन्सेप्ट ये क्या कह रहा है आपसे, लेफ्ट से मान लो ये ट्वेल्व पे है तो पहले किस जगह पे होगा, बारह यहाँ है तो माइनस कर दो ना चार, बारह हो गया तो ये ग्यारह हो गया, ये दस हो गया, ये नौ हो गया, ये एट हो गया, है ना। पहले कितने नंबर पे थी मोनिका, एट्थ नंबर पे थी। ये तो निकल गया ना इसलिए, यही से भी समझाने की जरूरत है, निकल गया। पहले ये बारहवें नंबर पे थी भैया, चार स्थान ये पीछे गई तो बारह, ग्यारह, दस, नौ और ये आठ। अब यानी बाएं से ये एट पे है, टोटल कितना है ट्वेंटी वन, लेफ्ट पता है आपको एट, तो क्या राइट बताने की जरूरत है, क्या हो जाएगा फॉर्मूला, क्या लगाएंगे अपन, total equal to left plus right minus one. बिल्कुल फर्स्ट फॉर्मूला जो मैंने बताया था order and ranking का, बिल्कुल बेसिक फॉर्मूला यही है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। टोटल का वैल्यू पुट कर दो, कितना हो जाएगा इक्कीस इक्वल टू लेफ्ट कितना है इक्कीस, सॉरी लेफ्ट कितना है, लेफ्ट है आपका eight plus right minus one, यानी कि ये कितना हो गया सात प्लस आर, आर की वैल्यू निकाल लो कितना हो जाएगा इक्कीस में से सात माइनस कर दो, कितना बचा यहाँ पे फोर्टीन। यानी कि मोनिका दाएं से पहले जो प्रीवियस उसका वहां पे जहां पे ये खड़ी है इस वाले पोजीशन पे, दाएं से ये कितने नंबर पे है, फोर्टीन्थ नंबर पे है ना। Option D is right here. कितने नंबर पे है ये, फोर्टीन्थ नंबर पे है। ओके, तो इजीली इसी तरीके से आपको सारे क्वेश्चंस करने हैं। चलो अब इसे करते हैं। In a row position of Kamla from left is twelve, यानी कि लेफ्ट से क्या दे रखा है twelve. Position of Sita from right is twenty six, Sita का पोजीशन राइट से क्या दे रखा है ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। इसको भी सही से लिख लो एक बार, किसका है ये लेफ्ट, कमला का है लेफ्ट, ठीक है। सीता का राइट से ट्वेंटी सिक्स और there are five person between Kamla and Sita, Kamla और सीता के बीच यानी कि मिड वैल्यू क्या दे रखा है फाइव। तो फाइंड करना है आपको मैक्सिमम, सी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस क्वेश्चन को देखो ध्यान से, ये आपसे पूछ रहा है मैक्सिमम नंबर ऑफ पर्सन, ठीक है। व्यक्ति किसी भी पंक्ति में बाएं से अगर बारहवें नंबर पे है कमला, दाएं से सीता क्या है छब्बीसवें नंबर पे है, तो कमला और सीता के बीच यदि पांच व्यक्ति बैठा है तो अधिकतम संख्या आपको ज्ञात करना है, ठीक है। अब देखो जब भी मैक्सिमम का बात होगा ना तो आपको क्या करना है, अलग अलग पर्सन लेना, अलग अलग मतलब एक यहाँ है, एक यहाँ है, एक यहाँ है, बिल्कुल अलग अलग लेना, ओवरलैपिंग नहीं होगा मैक्सिमम के केस में। तो अब यहाँ पे कौन है भाई, कमला है, यहाँ पे कमला का दे दिया इसने लेफ्ट से कितना है ट्वेल्व। फिर यहाँ पे हमने किसको बैठा दिया, सीता को, सीता का राइट से दिया हुआ है कितना है ट्वेंटी सिक्स और बीच में बैठे व्यक्तियों की संख्या भी हमें पता है कितना है टोटल, फाइव। तो क्या इसमें मैक्सिमम निकालने के लिए कुछ सोचने की जरूरत है? तो अधिकतम कितने लोग बैठ सकते हैं? तो भाई बारह इधर से है, और फॉर्मूला एक तरह से याद रख लो आप। देखो maximum is equal to left plus right plus mid, ये फॉर्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रख लो। हिंदी मीडियम वाले इस तरह से देखो, बीच का यदि आपको निकालना है तो बायां प्लस दायां, यदि आपको अधिकतम, ये जब अधिकतम संख्या ज्ञात करना होगा आपको तो आप क्या करोगे, मैक्सिमम इक्वल टू बायां प्लस दायां प्लस बीच में बैठे व्यक्तियों की संख्या, ये याद रखना है आपको, ठीक है। फॉर्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब देखो क्या इसको निकालने की जरूरत है, लेफ्ट में से बारह, राइट से ट्वेंटी सिक्स और मिड में बैठा पर्सन कितना हो गया, पाँच। टोटल कितना आंसर आ जाएगा आपका, इसको ऐड करो, कितना आ गया ये फोर्टी थ्री। ऑप्शन ए अपना क्या है, राइट है। टोटल कितने बच्चे बैठे हुए हैं इसमें, फोर्टी थ्री लोग बैठे हुए हैं, ठीक है। टोटल कितने लोग बैठे हुए हैं इसमें, फोर्टी थ्री लोग बैठ सकते हैं मैक्सिमम। तो ये एक फॉर्मूला था, हर एक क्वेश्चन में आपको एक नया कॉन्सेप्ट दिखेगा और उस सारे फॉर्मूला को नोट डाउन करके रखना है, याद रखना है। कल बहुत ही अच्छे से सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैक्सिमम जो है वो क्या हो गया, left plus right plus mid, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, ठीक है। अब देखो, अब ये क्या कह रहा है, position of left is twelve, position of Sita from right is twenty six, पांच पर्सन बैठा है, डायग्राम बनाओ, कमला है, ठीक है, कमला क्या है, लेफ्ट से ट्वेल्थ नंबर पे है, ठीक है। पोजीशन ऑफ सीता, यदि सीता जो है वो क्या है, ट्वेंटी सिक्स नंबर पे है और बीच में बैठे व्यक्ति की संख्या यहाँ पे फाइव दे रखा है, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, ये मिनिमम नंबर ऑफ पर्सन पूछ रहा है। सी एक चीज जो मैंने अभी यहाँ पे बताया था, मैक्सिमम के केस में हमेशा नोट डाउन करके लिख लो एक बार, मैक्सिमम के केस में, मैक्सिमम के केस में आपको क्या करना है, वैल्यू अलग अलग लेनी है, ठीक है। अलग अलग इन द सेंस ये वाला सिंगल पर्सन वाला वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। वैल्यू अलग अलग लेनी है, बट यदि ये मिनिमम की बात करेगा, यदि ये मिनिमम की बात कर रहा है अब, तो मिनिमम के केस में हमेशा minimum is related to overlapping. Minimum किससे रिलेटेड होता है, ओवरलैपिंग से रिलेटेड होता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आपको। तो मिनिमम जैसे ही पूछा तो ये डायग्राम यहाँ पे क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। अब जो नया डायग्राम बनेगा अपना वो किसका बनेगा, ओवरलैपिंग का डायग्राम बनेगा, ठीक है।
यानी कि कमला तो अब इधर आ गई और सीता जो है वो इधर आ गई, ठीक है। अब कमला का लेफ्ट से दिया हुआ है क्या है पोजीशन, ट्वेल्थ, और सीता का राइट से दिया हुआ है क्या है पोजीशन, ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। और बीच में बैठे व्यक्ति की संख्या क्या दिया हुआ है, अब फाइव दिया हुआ है। इस केस में आपको क्या निकालना है, मिनिमम, कम से कम कितने लोग यहाँ पे बैठ सकते हैं इस लाइन में, ये पूछ रहा है आपसे, ठीक है। Minimum number of student candidate क्या है जो भी है वो आपसे पूछ रहा है कि इस रो में कितने लोग बैठ सकते हैं। तो अब कैसे करेंगे इसको, तो मिनिमम का फॉर्मूला आपको याद रखना है। अब तक आपने ये फॉर्मूला पढ़ा होगा, बट अभी देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ हम लोग पढ़ने वाले हैं यहाँ पे। मिनिमम का फॉर्मूला अभी तक हमने क्या पढ़ा था, left plus right minus mid minus two, यही तो पढ़ा था ना। क्यों, लेफ्ट प्लस राइट बायां प्लस दायां माइनस मिड, अभी जब हमने बीच में बैठे व्यक्तियों की संख्या जो निकाला था ओवरलैपिंग के केस में, तो यही फॉर्मूला था ना। बड़े वाले वैल्यू में से क्या माइनस करते हैं, छोटे वाले वैल्यू, लेफ्ट प्लस राइट में से क्या माइनस करते हैं, मिड माइनस टू, ठीक है। बट ये फॉर्मूला एक जगह फेल हो जाएगा, ठीक है, ये फॉर्मूला एक जगह फेल हो जाएगा और वहां पे सिर्फ और सिर्फ एक जबरदस्त सा ट्रिक है वो ही काम आएगा, बट वो भी सीखेंगे। पहले इस फॉर्मूला से इसको सॉल्व करते हैं। चलो अब देखो यहाँ पे क्या करेंगे, मिनिमम जो है वो क्या होगा, लेफ्ट प्लस राइट निकालो। लेफ्ट कितना दे रखा है इसने, twelve, twenty six minus, minus क्या है, मिड, मिड की वैल्यू कितनी दे रखी है, फाइव और माइनस टू, तो आपका जो आंसर आ जाएगा ये कितना आ जाएगा टोटल थर्टी वन। यानी कि कम सबसे कम से कम कितने लोग हो सकते हैं इस लाइन में, थर्टी वन हो सकते हैं। Option C is right here, ठीक है। अब चलो एक बार इस क्वेश्चन को करो। कह रहा है एक पंक्ति में राम का बाएं से स्थान बारह है, श्याम का दाएं से स्थान क्या है, छब्बीस है। यदि राम और श्याम के बीच पंद्रह व्यक्ति है तो पंक्ति में उपस्थित व्यक्तियों की न्यूनतम संख्या ज्ञात कीजिए, ठीक है। अब क्या करना है आपको, न्यूनतम संख्या ज्ञात करना है। अब चलो यहाँ पे देखो, यहाँ पे यदि आप ये वाली वैल्यू लगाते हो, जो फॉर्मूला अभी हमने पढ़ा था वो क्या पढ़ा था, मिनिमम का फॉर्मूला क्या पढ़ा था अभी, left plus right minus mid minus two, यही तो फॉर्मूला पढ़ा था हमने। चलो इस फॉर्मूला को लगाते हैं। लेफ्ट से क्या दे रखा है इसने, बारह, तो लेफ्ट से तो बारह हो गया। दाएं से कितना दे रखा है, छब्बीस, तो दाएं से हमने छब्बीस कर लिया, माइनस मिड कर लिया। अब मिड क्या है यहाँ पे, पंद्रह है, तो मिड हमने फिफ्टीन कर लिया और माइनस टू कर लिया, ठीक है। जब इसको सॉल्व करेंगे ये कितना हो जाएगा, twelve twenty six thirty eight minus seventeen, तो ये टोटल कितना आ गया, ट्वेंटी वन। टोटल ट्वेंटी वन आ गया। अब आप क्या करोगे यहाँ पे क्वेश्चन में ट्वेंटी वन, क्योंकि हमने फार्मूला तो यही पढ़ा हुआ है ना, मिनिमम जैसे निकालना हो फार्मूला क्या यूज करना है, left plus right minus mid minus two. आज तक तो यही फार्मूला पढ़ते आए हैं, तो इस फार्मूला से सॉल्व किया हमने, मिनिमम कितना आ गया ट्वेंटी वन। आप फटाक से ट्वेंटी वन टिक करके आ जाओगे, बट आपका आंसर जो है यहाँ पे क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा, आंसर रॉन्ग हो जाएगा। फॉर्मूला तो हमने सही लगाया बट आंसर रॉन्ग हो गया। क्यों हो गया वो देखो, यहाँ पे हर एक जगह ये जो फॉर्मूला है ना वो काम नहीं आता, ये फेल हो जाता है। जैसे इस केस में ये क्या है, ये फॉर्मूला फेल हो गया, यहाँ पे, यहाँ पे ये फेल, फेल हो गया, अब काम नहीं करेगा ये वाली थ्योरी। तो अब कौन सी थ्योरी काम करेगी वो ये है, ध्यान से देखो। आपको क्या करना है, हमेशा मिड वैल्यू को चेकआउट करना है, ठीक है, मिड वैल्यू को चेक करना है। अब देखो इस क्वेश्चन में मिड वैल्यू क्या है, यहाँ पे मिड वैल्यू क्या है, फिफ्टीन है। मिड यहाँ पे क्या दे रखा है आपको, फिफ्टीन दे रखा है, और राम का बाएं से क्या दे रखा है, ट्वेल्व, लेफ्ट तो ट्वेल्व दे रखा है और राइट क्या दे रखा है आपका, ट्वेंटी सिक्स। ध्यान से सुनना मेरी बात, मिड का वैल्यू जो है फिफ्टीन, यदि ये वैल्यू मिड का जो वैल्यू है फिफ्टीन, यदि ये वैल्यू दिए हुए दो वैल्यू, व्यक्ति का जो दो वैल्यू दिया हुआ है कौन सा, बाएं से और दाएं से, इस दिए हुए दो वैल्यू में से ट्वेल्व और ट्वेंटी सिक्स में से जो कम है, ट्वेल्व और ट्वेंटी सिक्स में से जो कम है, कौन सा कम है यहाँ पे, ट्वेल्व और ट्वेंटी सिक्स में से कौन सा कम है, ट्वेल्व कम है। अब ट्वेल्व से दो वैल्यू जो आपको दिया हुआ है बायां और दायां, इसमें से जो सबसे कम है, कौन सा कम है, बारह और छब्बीस में से बारह कम है। इस कम वाले वैल्यू से दो वैल्यू और कम, यानी कि ट्वेल्व में से दो और कम, कितना हो गया टेन। यदि मिड की वैल्यू इस टेन तक है तब तो अपना ये फॉर्मूला वैलिड है, तब इस केस में फॉर्मूला क्या है, वैलिड है। यदि इस मिड का वैल्यू टेन से ऊपर आ गया तो ये फॉर्मूला वैलिड नहीं है, यहाँ पे ये फॉर्मूला फेल हो जाएगा, ठीक है। समझ रहे हो मेरी बात, नोट करो। यहाँ पे एक बार पेज नहीं है, वेट, मैं नोट कर लो एक बार, मैं लिख देती हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नोट बनाओ और लिखो फटाक से, राइट इट फास्ट। क्या लिखना है आपको, मिड की वैल्यू चेक करनी है। किसकी वैल्यू चेक करनी है, सॉरी ये नहीं होगा, मिड की वैल्यू चेक करनी है। यदि, यदि जो मिड वैल्यू है वो दिए हुए मिड वैल्यू जो है वो क्या है, दिए हुए दो व्यक्ति, जो दो व्यक्ति का जो स्थान दिया हुआ है ना आपका, एक तो मेरी हिंदी वैसे ही कमजोर है, ठीक है, दो व्यक्ति का जो स्थान दे रखा है, दो व्यक्ति का वैल्यू यदि मिड वैल्यू वो दिए हुए दो व्यक्तियों का वैल्यू जो है उसमें से जो कम है, ठीक है, उसमें से, उसमें से जो कम है, आप अपने अपने लैंग्वेज में जिसमें कंफर्टेबल हो उसमें लिख लेना, उसमें से जो कम है, ठीक है, जो क्या है कम है, लेस वाली वैल्यू है, उससे जो वैल्यू कम है उससे दो वैल्यू कम है, कम होगा, कम होगा, किसका कम होगा, मिड वैल्यू का, ठीक है, मिड वैल्यू का। तो ये फॉर्मूला वैलिड है, फॉर्मूला वैलिड है, फॉर्मूला वैलिड है। फॉर्मूला क्या है आपका, left plus right minus mid minus two, ठीक है, ये फॉर्मूला वैलिड है मिनिमम फाइंड आउट करने के लिए। नोट डाउन कर लो प्लीज, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। मिड वैल्यू जो दिए हुए दो व्यक्ति वैल्यू दिए हुए मिड वैल्यू, इसको हटा दो, दिए हुए दो व्यक्ति का वैल्यू जिसमें से दो जो कम है, दो वैल्यू दिया हुआ है उसमें से जो कम है उससे दो वैल्यू कम होगा। क्या कम होगा भाई, मिड वैल्यू कम होगा। तो ये फॉर्मूला वैलिड है। फॉर्मूला क्या है, minimum equal to left plus right minus mid minus two. और यदि ये वैल्यू, यदि, यदि ये वैल्यू, यदि ये वैल्यू मतलब मिड का वैल्यू का बात हो रहा है, यदि ये मिड वैल्यू उससे ज्यादा है तो क्या होगा, मिनिमम इक्वल टू मैक्सिमम। इस केस में मिनिमम जो फाइंड आउट करना है वो किसके इक्वल हो जाएगा, मैक्सिमम के इक्वल हो जाएगा। कब, जब अपना लिमिट ये क्रॉस कर देगा। कब, मिड वैल्यू जो है वो दो व्यक्ति का जो वैल्यू दिया हुआ है, मान लो दो और चार है, लेफ्ट से दो और चार, दाएँ से चार दे रखा है, तो दो और चार में से दो कम है, ठीक है। अब दो से दो कम यानी कि जीरो, यदि मिड का वैल्यू जीरो तक आ रहा है, ये मैंने एग्जांपल लिया है, मिड का वैल्यू यदि जीरो तक आ रहा है तब तो सही होगा, अदरवाइज मिनिमम के केस में भी अपन क्या फॉर्मूला यूज करेंगे, मैक्सिमम का, मिनिमम इक्वल टू मैक्सिमम हो जाएगा, ठीक है। इस एग्जाम्पल से अच्छे से समझ लो।
चेक करो, जो हमने फर्स्ट क्वेश्चन किया था ना, देखो यहाँ पे चेक करो एक बार। मिड का वैल्यू क्या है? फाइव है ना। मिड कितना दे रखा है यहाँ पे? फाइव। और अपना जो दिया हुआ वैल्यू है वो क्या है? बारह और छब्बीस है ना, बारह और छब्बीस है। इस वाले में से चेक करो, बारह और छब्बीस में से कम कौन सा है? ट्वेल्व कम है। अब बारह से दो कम यानी कि क्या हुआ? दस। दस ही तो हुआ। यदि दस तक होगा ये मिड वैल्यू तब तो अपना फॉर्मूला यही वाला काम कर जाएगा, minimum equal to left plus right minus mid minus two. और यदि मिड का वैल्यू टेन से ऊपर है तो उस केस में मिनिमम इक्वल टू, उस केस में जो मिनिमम का वैल्यू होगा वो क्या हो जाएगा? मैक्सिमम। ठीक है, फॉर्मूला क्या लग जाएगा फिर? मैक्सिमम वाला। तो अब यहाँ पे चेक करो क्या है, मिड का वैल्यू तो फिफ्टीन दिया हुआ है, ठीक है, लेफ्ट कितना दिया हुआ है? बारह, और राइट दिया हुआ है छब्बीस। अब छब्बीस और बारह में से बारह कम है, बारह में से दो माइनस किया दस, यहाँ भी वही है। अब पंद्रह जो है, ध्यान से देखो, जो आपका फिफ्टीन है, ये फिफ्टीन क्या है? दस से ज्यादा है, तो ये फॉर्मूला फेल हो गया। अब अपन जो मिनिमम निकालेंगे ना वो क्या होगा? मैक्सिमम होगा। और मैक्सिमम का फॉर्मूला हमने क्या पढ़ा था? Left plus right plus mid, यही तो हमने फॉर्मूला पढ़ा था। तो इस केस में मिनिमम भी कैसे निकालेंगे? Left plus right plus mid, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो बच्चे जल्दीबाजी में ही इसी फॉर्मूला को यूज कर लेंगे, क्योंकि हमने पढ़ा ही अब तक यही है, तो इक्कीस में टिक करके आ जाएंगे, जो कि बिल्कुल गलत है। ठीक है, अब इस फॉर्मूला से निकालो, क्या हो जाएगा आपका? लेफ्ट में कितने बच्चे बैठे हैं, कहाँ है? लेफ्ट में कितने हो गए? ट्वेल्व, प्लस राइट में कितने हैं? ट्वेंटी सिक्स, और प्लस बीच में कितने हैं? फिफ्टीन। ऐड करो, six two eight five, thirteen का थ्री फाइव, यानी कि टोटल कितने हो गए अब यहाँ पे? मिनिमम भी फिफ्टी थ्री, क्योंकि यहाँ पे मैक्सिमम और मिनिमम का केस जो है वो सेम होगा। ऑप्शन सी राइट होगा यहाँ पे, ऑप्शन ए यहाँ पे रॉन्ग होगा। तो जल्दीबाजी नहीं करना है, कॉन्सेप्ट क्लियर रखो, आपका क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा। ठीक है, चलो अब ये कर लो, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ध्यान से करो इसे। सी इसमें क्या कह रहा है ये, Arpit rank ninth from the top. अब देखो, अब तक अपन ना ये हॉरिजॉन्टल लाइन पे ड्रॉ बना रहे थे, कई बार ये आपको वर्टिकली यानी कि टॉप और बॉटम का कॉन्सेप्ट भी दे सकता है। जैसे अपन अभी तक क्या पढ़ रहे थे, लेफ्ट और राइट का कॉन्सेप्ट पढ़ रहे थे ना, तो कई बार ये क्या करता है, टॉप और बॉटम का कॉन्सेप्ट भी आ जाता है। तो सिंपल सा इसमें कोई बहुत गाइड मतलब कोई मंत्र नहीं पढ़ना है। टॉप और बॉटम में क्या करना है, लाइन को सीधा वर्टिकल ड्रॉ करना है, लेफ्ट और राइट में लाइन हॉरिजॉन्टल, यानी कि ये क्षैतिज रेखा ड्रॉ होगा, यहाँ पे लंबवत ड्रॉ होगा। ठीक है, चलो अब ये इस क्वेश्चन को करते हैं, क्या कह रहा है, अर्पित रैंक, यहाँ से एक लाइन बना लिया हमने, क्योंकि पता चल गया ना ये कह रहा है टॉप और बॉटम का बात कर रहा है। अब अर्पित को यहाँ ले लेते हैं, ठीक है, ये क्या है, अर्पित है। अर्पित क्या कह रहा है, नाइन्थ है फ्रॉम टॉप, यानी कि ये यहाँ से कितने नंबर पे है, नाइन्थ नंबर पे है, ठीक है। While Ankush rank nineteenth from the bottom, अब यहाँ पे आपने क्या किया, अंकुश को ले लिया, तो अंकुश का रैंक ये क्या बता रहा है, नाइनटीन्थ, नाइनटीन्थ उन्नीसवें नंबर पे है बॉटम से, ठीक है। If there is one rank between Arpita and Ankush, Arpita और अंकुश के बीच एक और पर्सन बैठा हुआ है, ठीक है। अर्पिता और अंकुश के बीच क्या है, एक और लोग बैठे हुए हैं, है ना, यही तो कह रहा है। देखो अर्पिता का रैंक ऊपर से नौ है, दे दिया हमने नौ रैंक, जबकि अंकुश का रैंक नीचे से उन्नीस है, भाई अंकुश को हमने नीचे से उन्नीस भी दे दिया, और इस दोनों के बीच एक लोग बैठा हुआ है ना, बीच में एक रैंक है, तो सूची में कितने छात्र हैं, यानी कि ये क्या पूछ रहा है अपन से, टोटल पूछ रहा है। अब क्या इसने ये बताया है ओवरलैपिंग का केस है या नहीं है। ओवरलैपिंग यानी कि इसमें दो डायग्राम बन सकता है, ध्यान से देखो, इसमें दो डायग्राम बन सकता है, एक डायग्राम ये और दूसरा डायग्राम क्या ये नहीं बन सकता यहाँ पे, एक सेकेंड, दूसरा डायग्राम यहाँ पे ये भी तो बन सकता है। केस टू देखो क्या बन जाएगा, यहाँ से यदि आप ड्रॉ करते हो इसको तो अर्पित मान लो यहाँ पे है भाई, ठीक है, यहाँ पे अर्पित है, ये यहाँ से कितने नंबर पे आ गया, नाइन्थ नंबर पे। अब मान लो अंकुश यहाँ है, अंकुश ने क्या किया, नीचे से क्रॉस कर दिया अर्पित को, ये भी तो डायग्राम बन सकता है ना, क्योंकि उसने क्लियर कहाँ किया है, किधर से कौन है, तो अंकुश यहाँ और इस दोनों के बीच में एक पर्सन बैठा हुआ है, तो दोनों ही केस सही है, तो इस केस में दोनों ही सॉल्व करना होगा। चलो अब पहले एक बार इस केस के लिए निकालते हैं टोटल क्या हो जाएगा, यहाँ पे टोटल क्या होगा भाई, left plus right plus mid, यही तो होगा, लेफ्ट से राइट से और बीच में, तो उन्नीस तो ये अंकुश इधर से हो गया, प्लस बीच में बैठा हुआ एक ये व्यक्ति, तो एक और अर्पित ऊपर से नौ, तो टोटल कितना हो गया यहाँ पे ट्वेंटी नाइन। ट्वेंटी नाइन तो है अपने ऑप्शन में, बी हो सकता है, बट एक बार केस टू सॉल्व करके देखो, इस केस में टोटल क्या हो जाएगा, ध्यान दो, इस केस में टोटल क्या हो जाएगा, लेफ्ट प्लस राइट और माइनस करते हैं मिड, जब ओवरलैपिंग का केस होता है, ध्यान है, left plus right minus mid minus two, mid minus two कब, ओवरलैपिंग के केस में, ध्यान रखना है फॉर्मूला, जब नॉर्मल सिचुएशन होगा तो क्या हो जाएगा, left plus right plus mid, और यदि ओवरलैपिंग का सिचुएशन है तो लेफ्ट प्लस राइट में से मिड माइनस करो, माइनस टू, ऐसे भी कर सकते हो, फॉर्मूला याद है तो। अदरवाइज देखो सीधा सा लॉजिक है, इतना फॉर्मूला नहीं भी याद रहे तो, तो भी काम चल जाएगा। कैसे वो देखो, इधर से तो लेना है भाई नौ, तो इधर से हमने ले लिया नौ, अब इधर से भी ले लिया उन्नीस, तो हमने दोनों को जोड़ तो लिया। अब देखो ये तीन दोनों दो बार नहीं काउंट हो गए, जब आप इधर से इधर आए, जब आप यहाँ से यहाँ आए तब भी ये अंकुश और अर्पित और ये बीच में बैठा व्यक्ति तीनों काउंट हो गया। और जब आप यहाँ से यहाँ गए तब भी तो ये काउंट हो गया तीनों, तो यानी कि ये तीनों दो बार काउंट हो गया ना। तो आपको क्या करना है, इस तीनों को एक ही बार लेना है, तो इसमें से तीनों को तीन माइनस कर देंगे, एक एक तीनों का है, तो टोटल कितना आ जाएगा यहाँ पे उन्नीस। यहाँ पे आपका टोटल कितना आ गया पच्चीस, है ना। अब देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्या ऑप्शन में पच्चीस है, नहीं है, तो ऑप्शन में कितना है ट्वेंटी नाइन। तो कई बार आपको दोनों ऑप्शंस वाले क्वेश्चन होंगे तो ऑप्शंस ट्राई करके देखने कई बार, या तो मान लो इस केस में तो हमने ट्वेंटी नाइन लगा दिया, ठीक है, अगर ये यहाँ पे और भी ऑप्शंस होता है, यहाँ पे कांट बी डिटरमाइंड, तब क्या करते हैं आप, मान लो यहाँ पे ये सी एन डी देता, तब आप क्या करते हैं, तब भी यहाँ पे ट्वेंटी नाइन ही लगाते, क्योंकि ट्वेंटी नाइन एक केस में तो आ ही रहा है ना। तो आपको सारे केस सोच के चलने, एग्जामिनर क्या देगा वो हमें पता नहीं है, ठीक है। तो ये एक एग्जाम्पल था। चलो अब इसे करो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इस तरीके के क्वेश्चंस आपको केवी में थोड़ा अगर स्टैंडर्ड हाई है एग्जाम्स का तो आपको ये दिखने को मिल सकता है। In a class of thirty six student, यानी कि टोटल तो जो है वो क्लियर है, यहाँ पे क्या है थर्टी सिक्स है। Number of boys is twice the number of girls, यानी कि अगर बॉयज जो है वो क्या है दुगुना है किससे, गर्ल्स से, है ना, यानी कि गर्ल्स जो भी है उससे बॉयज क्या है दुगुना है। अब क्या यहाँ से आपको कुछ सोचने की जरूरत है, देखो टोटल तो छत्तीस दे रखा है भाई, छत्तीस को तीन पार्ट में बांट दो ना, यही तो कह रहा है, दो पार्ट तो लड़के हैं और एक पार्ट लड़कियां हैं, तो भाई बारह बारह और बारह ही तो हो गए, ट्वेल्व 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 छत्तीस, ये बारह तो अपन ने क्या लड़कियां मान लिया, और इस दोनों बारह को मिला के चौबीस क्या हो गए बॉयज हो गए, है ना। अब यही तो ये कह रहा है, क्या कह रहा है कि लड़कियों की संख्या से लड़का क्या है दुगुना है, तो बारह लड़की हो गई और चौबीस बॉयज हो गया, ठीक है, ये चीज क्लियर हो गया। छत्तीस को तीन पार्ट में बांट दो, बारह बारह बारह, इसमें से बारह गर्ल्स हो गए, ट्वेल्व और बारह बारह चौबीस लड़के हो गए, ठीक है, तो ये क्लियर हो गया। ट्वेंटी फोर बॉयज हैं, ये भी गिवन है, टोटल थर्टी सिक्स गिवन है, गिवन क्या क्या है, टोटल थर्टी सिक्स डेटा जो है, ट्वेंटी फोर बॉयज हैं और ट्वेल्व गर्ल्स हैं, ठीक है, ये तीनों चीज अपन के पास गिवन है, ध्यान रखना है, ठीक है। चलो अब इस क्वेश्चन को आगे पढ़ो, क्या कह रही है। In this class thirteen boys are before Sita, यानी कि कहीं पे सीता तो बैठी है, चलो अब सीता बनाओ, ये रही सीता, सीता से पहले तेरह बॉयज हैं, यानी कि सीता से पहले किधर की साइड हो गए, इधर की साइड हो गए ना, तेरह बॉयज है।
ठीक है, तेरह बॉयज़ हैं। Which is nineteenth in this class, which किसके लिए यूज हो रहा है? सीता के लिए यूज हो रहा है ना, तो सीता क्या है, नाइनटीन्थ है इस क्लास में। इधर से तेरह बॉयज हैं सीता से पहले, जो सीता इस क्लास में इधर से उन्नीसवें नंबर पे है। तो आपको ये पूछ रहा है कि इधर सीता के इस वाले साइड जो है ना कितने गर्ल्स होंगी, है ना, कितने गर्ल्स होंगी ये पूछ रहा है। अब देखो सीता यहाँ पे है, सीता से पहले तेरह बॉयज है, तेरह बॉयज है तो कितने गर्ल्स हो गए यहाँ पे? देखो सीधा सा है ना, क्योंकि सीता उन्नीसवें नंबर पे है। ध्यान से देखो इस चीज को, सीता को देखो उन्नीस है यहाँ से यहाँ लोग, यहाँ से यहाँ उन्नीस लोग बैठे हैं जिसमें तेरह लड़का है। अब तेरह लड़का है और एक ये सीता खुद, तो चौदह तो यही हो गए। तो कितनी लड़कियां बची यहाँ पे? फाइव गर्ल्स बची ना। क्या ये समझ में आया? देखो यहाँ से यहाँ टोटल उन्नीस लोग हैं जिसमें से तेरह तो लड़का है, एक ये सीता खुद है, तो पंद्रह तो चौदह तो यहीं से हो गए, प्लस फाइव करेंगे तभी तो उन्नीस हो जाएगा टोटल। तो यानी कि यहाँ पे गर्ल्स कितनी हो गई? फाइव गर्ल्स इधर है। अब ये आपसे क्या पूछ रहा है कि इस साइड कितनी गर्ल्स है, सीता के इस पार कितनी गर्ल्स हैं। तो भाई फाइव गर्ल्स तो इधर हो गई सीता के लेफ्ट साइड में। फिर ये सीता एक खुद है लड़की, ठीक है, सीता एक खुद हो गई लड़की, तो पांच तो ये लड़की हो गई, सीता एक खुद छह, और टोटल लड़कियों की संख्या कितना दिया हुआ है? ट्वेल्व तो दिया हुआ है ना टोटल। तो छह लड़की यहाँ है तो छह लड़की इधर होगी ना, सीधा सा कॉन्सेप्ट है, कोई लॉजिक नहीं है इसमें। ऑप्शन बी अपना राइट होगा। इसी तरीके से आपको अपना आईक्यू थोड़ा सा हाई करना और अच्छी तरीके से सोचना है, ठीक है। चलो अब इस क्वेश्चन का करो, Ranking का है ये। Anita and Babli are standing in row, Anita is sixteenth from left side of row. Anita और बबली पंक्ति में खड़ी है। अनीता पंक्ति के बाएं ओर से सोलहवें स्थान पे है, बबली पंक्ति के दाएं से कहाँ है? इक्कीसवें स्थान पे है। और यदि ये आपस में क्या करते हैं, अपना स्थान बदल लेते हैं। सी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, है आपका पोजीशन चेंज करने का, ठीक है। ये किसका क्वेश्चन है आपका? इंटरचेंज वाला, जो मैंने बताया था ना, बहुत ही थोड़ा सा हाई लेवल का होगा और ये स्टेट एग्जाम में बहुत ही ज्यादा आपको दिखेगा, ठीक है। इंटरचेंज वाले क्वेश्चन से यदि किसी, किसी भी स्टेट का आप दे रहे हो ना, इंटरचेंज वाले दिखेंगे और अच्छे एग्जाम्स में भी दिख सकते हैं, ठीक है। तो अब इंटरचेंज वाला क्वेश्चन को कैसे करते हैं वो देखो, यहाँ पे दो डायग्राम आपको बनाना होता है, अच्छे से समझना इंटरचेंज वाले क्वेश्चन को, थोड़ा सा लॉजिक होगा। देखो यहाँ पे एक तो ये अनीता हो गई, ये बबली है, ठीक है। अब देखो Anita and Babli are standing in a row, Anita is sixteen from the left side, sorry मैंने इसको तो ऊपर ही बैठा दिया।
अरे यार क्या कर रही हूँ, वेट, यस, अनीता जो है यहाँ पे देखो, अनीता क्या है, सिक्सटीन्थ है लेफ्ट से, मतलब कि इधर से कितने नंबर पे है, सिक्सटीन्थ नंबर पे है। Babli is twenty one from the right of row, मतलब राइट दाएँ से। देखो अनीता कहाँ से है, लेफ्ट से है, और राइट से कौन है, बबली। कितने नंबर पे है, ट्वेंटी वन नंबर पे है राइट से बबली, ठीक है। If they interchange, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये वाला चीज ध्यान रखना है। जैसे ये वर्ड आ गया ना तो आपको दो डायग्राम बनाना है और फिर सॉल्व करना है, तो ध्यान से बनाना है इसको। देखो अब दूसरा डायग्राम भी आप बनाओ, ठीक है, बना लिया हमने। अब पोजीशन इसका चेंज हो गया, यानी पहले अनीता कहाँ थी, यहाँ पे, और बबली यहाँ पे। अब ना अनीता बबली के जगह चली गई और बबली अनीता के जगह पे, तो बबली यहाँ आ गई भाई और अनीता यहाँ चली गई। जब इसने जगह को बदला तो क्या होता है, Anita becomes thirty two from left. अब अनीता ये है और अनीता का लेफ्ट ये है, क्योंकि आपका लेफ्ट क्या हो गया, अनीता का लेफ्ट। अब अनीता कहाँ पे आ गई, थर्टी टू नंबर पे आ गई, ठीक है। अनीता कहाँ पे आ गई, थर्टी टू नंबर पे आ गई लेफ्ट से। तो अब आपसे क्या पूछ रहा है, फाइंड न्यू पोजीशन, बबली का दाहिनी ओर से नया, बबली ये, बबली का किधर से, दाएँ ओर से किसका, तो बबली का कौन सा स्थान है। बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, समझो इसको अच्छे से। एक क्वेश्चंस कर लिए तो इसके हजार क्वेश्चंस निकाल लोगे, इतना इजी होता है ये क्वेश्चंस, ठीक है। क्या कह रहा है ये आपसे कि अनीता, यहाँ दे रखा है अनीता और बबली बाएँ से सोलह और दाएँ से इक्कीस है, ये आपस में जगह बदल लेते हैं, यानी अनीता के जगह पे बबली चली गई और बबली के जगह पे अनीता, तो बबली यहाँ आ गई, अनीता यहाँ। नए वाले पोजीशन जब चेंज हुए तो अनीता का बाएँ से बत्तीस नंबर आ गया, तो भाई दाएँ से कितना होगा किसका, बबली का, ये पूछ रहा है, ठीक है। ऐसे वाले क्वेश्चंस को करने के लिए जब भी इंटरचेंज का क्वेश्चंस आए तो सबसे पहले आपको टोटल निकालना है। फर्स्ट स्टेप आपका क्या होना चाहिए कि टोटल फाइंड आउट करना है, ठीक है। फर्स्ट स्टेप आपका क्या होना चाहिए, टोटल फाइंड आउट करना। चलो टोटल कैसे निकाल लेंगे, देखो टोटल कैसे निकलेगा, ध्यान से देखो। अनीता है ये, यहाँ पे मैं एक और डायग्राम बना लेती हूँ। अनीता है, इस अनीता को इसने कहा कि लेफ्ट से तो ये बत्तीस पे है, क्या इसी अनीता के जगह पे ऊपर बबली है और बबली का दाएँ से क्या दे रखा है, देखो ध्यान से, दाएँ से कितना दे रखा है, इक्कीस दे रखा है। तो अब टोटल नहीं निकल जाएगा क्या, टोटल क्या होता है, left plus right minus one, क्योंकि पंक्ति में जो ये लंबाई है ना लाइन, ये लंबाई सेम ही होगा, सेम है, और नंबर ऑफ पर्सन जो बैठे हैं ना, दोनों में टोटल बैठे व्यक्तियों की संख्या सेम है। तो एक कोई भी एग्जाम्पल आप ले लेना, सोलह से भी सॉल्व कर सकते हो, बट नहीं होगा ये, क्योंकि राइट हमें पता ही नहीं है ना, सोलह का राइट यहाँ से कैसे लेंगे, राइट नहीं पता है, इसलिए इसका लो जिसका दिया हुआ है, ए का दिया हुआ है, <coughs> सॉरी, ए का दिया हुआ है लेफ्ट से बत्तीस है तो बत्तीस है भाई, राइट से क्योंकि ए के जगह पे बी तो बैठा है इधर बबली, राइट से इक्कीस है तो राइट से इक्कीस हो गया, बत्तीस प्लस लेफ्ट से तो बत्तीस है, बत्तीस प्लस राइट से कितना है इक्कीस माइनस वन, कितना हो गया ये इक्कीस में से एक गया बीस और बीस और तीस, ये कितना हो गया फिफ्टी टू, यही तो हुआ ना, हाँ इक्कीस में से गया बीस और तीस, फिफ्टी टू हो गए, यानी टोटल जो है कितने हो गए लोग फिफ्टी टू। बस अब इस क्वेश्चन में कुछ करने की जरूरत है क्या? टोटल जब फिफ्टी टू आ गया तो क्या कुछ करने की जरूरत है? बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि देखो टोटल तो फिफ्टी टू आ गया इस वाले के लिए, अब ये क्या पूछ रहा है, राइट से पूछ रहा है बबली का, तो बबली का लेफ्ट से क्या लेंगे अपन सिक्सटीन, क्योंकि ऊपर और नीचे यही तो लोग होंगे, तो सिक्सटीन हो गया इधर से, लेफ्ट से बबली का दे रखा है सिक्सटीन, तो अब आपसे ये क्या पूछ रहा है, राइट से पूछ रहा है, तो निकाल लेंगे राइट से यहाँ पे। क्यों? टोटल का फॉर्मूला क्या हो गया, left plus right minus one, left कितना हो गया फिफ्टी टू प्लस राइट तो आपको निकालना ही है ना, राइट तो निकालना ही है दाएं से, सॉरी लेफ्ट टोटल है ये फिफ्टी टू, लेफ्ट नहीं है, ठीक है। लेफ्ट कितना दे रखा है सोलह प्लस राइट माइनस वन और टोटल कितना दे रखा है फिफ्टी टू, तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो राइट की वैल्यू क्या आ जाएगी, सोलह में से एक गया पंद्रह और इधर जाके पंद्रह माइनस हो जाएगा तो थर्टी सेवन। किसका, बबली का राइट से कितना पोजीशन आ गया थर्टी सेवन, ऑप्शन बी अपना राइट होगा। समझ में आया है? इसको फिर से क्लियर कर दूं एक बार शॉर्ट में समझाती हूँ, देखो फटाफट से देखो। जब भी इंटरचेंज का प्रॉब्लम आएगा, जब भी इंटरचेंज का क्वेश्चन आएगा, दो डायग्राम बनेंगे, ध्यान रखना है, दोनों में ही टोटल नंबर सेम होगा। पहले में अनीता यहाँ बैठी है सोलह नंबर पे बाएं से और बबली बैठी है कहाँ से इक्कीस नंबर पे। जब इन दोनों का स्थान चेंज हो जाता है तब भी ध्यान रखना है बबली का लेफ्ट से सिक्सटीन ही होगा, अनीता बस नाम ही तो चेंज हो गया भाई। ऊपर सोलह लोग अगर बाईं साइड बैठे हैं तो नीचे भी सोलह ही लोग बैठेंगे ना, और अगर ऊपर इक्कीस लोग बैठे हैं इतनी दूर में तो नीचे भी यहाँ से यहाँ कितने लोग बैठेंगे, इक्कीस लोग ही बैठेंगे। ये कॉन्सेप्ट यदि आपका क्लियर हो जाएगा तो इंटरचेंज का एक भी प्रॉब्लम नहीं रहेगा, हजार क्वेश्चन आप इजिली निकाल लोगे। बस ये कॉन्सेप्ट समझ लो, ऊपर यदि ये बाईं साइड सोलह लोग हैं तो नीचे डायग्राम में भी बाईं साइड सोलह होगा, और ऊपर यदि ये इक्कीस है तो नीचे भी ये इक्कीस ही होगा। दैट्स इट, क्वेश्चन सॉल्व। कुछ नहीं करना है, अब आपको लेफ्ट से पता था और राइट से भी तो पता है, यहाँ तक इक्कीस है, यहाँ से टोटल निकाल लेंगे, टोटल निकल गया। और एक आपको हमेशा ही गिवन रहेगा राइट से या लेफ्ट से, तो हमें पता है लेफ्ट से टोटल गिवन है, राइट से निकालना है, तो यहाँ पे लेफ्ट पता कैसे होगा, ऊपर वाले डायग्राम से ले लो, सोलह इधर लोग बैठे हैं, बस यहाँ से राइट निकल गया। ओके, तो आई होप इंटरचेंज का क्वेश्चन आप लोग सॉल्व कर रहे हैं। तो आज के इस क्लास में इतना ही। Ranking से रिलेटेड जो रैंक वाली होती है ना, लाइक कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है, या फिर पांच लोग बैठे हुए मान लीजिए ए बी सी डी, तो इसको आपको Ranking में पूछना है तीसरे, तो इस वाले क्वेश्चंस का जो पैटर्न है इसको हम लोग नेक्स्ट क्लास में देख लेंगे और इसके साथ हम लोग खूब सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे ताकि आपके सारे कॉन्सेप्ट एक एक क्लियर हो जाए। सारे फॉर्मूला को अच्छे से याद रख लेना आज आप लोगों को। ओके, आज के क्लास में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में।